मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों आज के इस video में हम चर्चा करने वाले हैं वैशाख मास 2023 में कब से कब तक रहने वाला है, वैशाख मास कब से आरंभ होने वाला है और कब इसकी समाप्ति होने वाली है वैशाख मास की। तो संपूर्ण जानकारी के लिए video में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण जानकारी हो पाए। तो वैशाख मास इस बार अप्रैल के माह में आरंभ होने वाला है। आइए जानते हैं कब आरंभ होने वाला है। कोई भी माह जैसे कि आप जानते हैं कृष्ण पक्ष से आरंभ होता है, तो वैशाख मास जो आरंभ होगा वो होगा शुक्रवार 7 अप्रैल को। इस दिन देखेंगे आप, थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूं इसे, वैशाख कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा है तो इस दिन वैशाख मास आरंभ हो रहा है। अब कृष्ण पक्ष की समाप्ति कब होगी? कृष्ण पक्ष की समाप्ति होगी अमावस्या के दिन। तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं गुरुवार का दिन रहेगा और 20 अप्रैल का दिन रहेगा। इस दिन अमावस्या तिथि रहने वाली, यानी कि कृष्ण पक्ष की समाप्ति हो जाएगी और अगले दिन से शुक्ल पक्ष आरंभ हो जाएगा, यानी कि शुक्रवार 21 अप्रैल से वैशाख शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि यहाँ देख पा रहे हैं आप आरंभ हो जाएगा। अब शुक्ल पक्ष कब तक चलने वाला है? शुक्ल पक्ष चलने वाला है पूर्णिमा तक। तो अप्रैल में पूरा ही शुक्ल पक्ष बाकी दिनों में चलेगा। और आते हैं मई के महीने में। मई के महीने में आप आएंगे तो देखेंगे शुक्ल पक्ष की समाप्ति हो रही है शुक्रवार को 5 मई को, यानी कि शुक्रवार 5 मई को वैशाख माह की समाप्ति हो जाएगी। कब से कब तक रहने वाला है? तो वैशाख माह रहेगा शुक्रवार 7 अप्रैल से आरंभ होगा और इसकी समाप्ति होगी शुक्रवार को ही 5 मई को। तो ये तो निश्चित हो गया कि कब से कब तक रहने वाला है वैशाख माह। अब आइए एक बार नजर डाल लेते हैं पर्व त्योहारों पर, कौन-कौन से वैशाख मास में मुख्य मुख्य पर्व त्योहार रहने वाले हैं। तो मैंने पहले से आपके लिए मार्क कर रखा है, यहाँ पे आप देखेंगे 16 अप्रैल को रविवार का दिन रहेगा और इस दिन वरुथनी एकादशी रहेगी। वरुथनी एकादशी वैशाख कृष्ण पक्ष की जो एकादशी रहती है उसे वरुथनी एकादशी कहते हैं। दूसरा अक्षय तृतीया भी वैशाख मास में ही आता है, तो रविवार 23 अप्रैल को अक्षय तृतीया रहने वाला है इस बार। इसके अलावा 25 अप्रैल को मंगलवार का दिन रहेगा। इस दिन आदि शंकराचार्य जी का जयंती है। इसी दिन आदि शंकराचार्य जी का जन्म हुआ था, जो कि बहुत ही महान गुरु जाने जाते हैं सनातन धर्म में। इन्होंने सनातन धर्म की एकता के लिए बहुत ही कार्य किया है। इसके अलावा पर्व त्योहार पर अगर नजर डालें तो मई के महीने में देख लेते हैं कौन-कौन से मुख्य पर्व त्योहार हैं। तो वैशाख मास की जो शुक्ल पक्ष की एकादशी आती है उसे मोहिनी एकादशी कहते हैं। तो 1 मई को सोमवार का दिन रहेगा, इस दिन मोहिनी एकादशी रहने वाला है। और अगर बात करें 5 मई को शुक्रवार के दिन, जिस दिन वैशाख माह की समाप्ति हो रही है, उस दिन वैशाखी पूर्णिमा है। वैशाख मास में स्नान करने का बहुत ही ज़्यादा महत्व है। इसमें क्या किया जाता है, जिस दिन से वैशाख माह आरंभ हो रहा है यानी कि शुक्रवार 7 अप्रैल से ही आपको स्नान करना होता है। सूर्योदय से पहले उठकर स्नान करना होता है। किसी पवित्र नदी में करें तो अति उत्तम, नहीं है तो घर में ही करें। सूर्योदय से लेकिन पहले स्नान करना होता है। और जिस दिन तक वैशाख माह है यानी कि शुक्रवार 5 मई तक ये स्नान चलेगा सूर्योदय से पहले। उसके बाद 5 मई को ही ब्राह्मण भोजन करा के इसकी समापन की जाती है। तो ये छोटी सी जानकारी थी वैशाख मास 2023 के बारे में। मुझे उम्मीद है आपको video अच्छी लगी होगी। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक video के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।